इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद न्यूज में आप सभी का खैर मगदम है जैसे कि साम सभी जानते है कि राम सेना के सरगना मुखिया ने बेलगाम में आकर गोश्ट की मार्केट जलानी की जो धंकी दीती सी को पुलिस कमिशनर और पुलिस के सामने टिपू सल्तान संगर समीति और दिगर तंजीमों अपना मतालबा पेश करते हुए कहा कि इस पर कारवाई की जैस तरह की गुंडा गर्दी अक्सर ये करते देखा जाता है और हर जगह की अमन पसंद फिजा को खराब करने का माहौल बनाने का राम सेना की जानिम से बार बार किया जाता है वाज़ रहे कि राम सेना के जो की गुंडा गर्दी की बात करने वालों पर सक्त कारवाई करते हुए बेलगाम पुलिस कारवाई करे ताकि बेलगाम एक अमन पसंद शहर है और ये अमन अमन कायम रहे बरकरार रहे टीप सुल्तान संगर समीती के सदर आरीफ कटगेरी ने इतिहाद नियूस को बताते करनाटक को खराब किया जाए और शहर के अंदर शहर को किसी तरह से फसाद की आग में जोंकने की कोशिश करे इससे पहले भी कई सारे मुकद में प्रमद मुतालिक पर दायर किये गए हैं गोवा जैसे इलाके में इन पर पाबंदी लगा दी गई है जबकि गोवा में बीज तरह के भी सवाल आता आते रहे हैं लिहाजा उन्होंने आज मुतालबा पेश किया और कहा कि इस पर सक्त कारवाई करते हुए इस पर मुकद में दायर कर दिया जारो यहां तक कि इस पर तड़ी पार का काईदा लगाते हुए इसे यहां से शेहर बदर कर दिया जाए देखेंगे कि अब पुलिस किस तरह से कारवाई करती है क्योंकि 8 जुलै को बेलगाम चलो का जो आईलान किया था वो रद होने की कगार पर है और पुलिस भी इस पर संजीदगी से गावर करती नजिए देखेंगे कि किस तरह से इन पर सक्त कारवाई की जाती है इतिहाद न्यूस देखने के लिए शुक्रिया, अल्लाँ आफिज और कम्मिनल वालेंस करने का उसका इरादा है, तो हम पिछले दो दिन से विलगाम के सभी अववाम और टिपो स्वान संगर संविधी जम से पूलिस दिपार्मेंट के पास गये थे, कि हमें बड़े पैमाने पर आकर यहाँ पर मेमरडम देने वाले हैं, लेकिन ACP बर्मनी सर और विजय मुलगंडी सर जो मार्केट CPI हैं, वो हमें यकीन दिला है कि ऐसे अत्मी को हम शहर में भुसने नहीं देंगे, आर्ट जुलाई को, और उनकी सक्त हमें अरेश्ट करके जो नहीं वहीं पर सिटी से भाहर देंगे, तो इनके कहने पर हम लोग जहने चंद लोग आ कराएं, यहीं आज हम में मुलडम DC को दिया हैं झाल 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 झाल